आपने अक्सर टीवी या फिल्मों में देखा होगा कि अगर किसी महिला को उल्टी हो रही हो, चक्कर आ रहा हो या फिर उसे कुछ खट्टा खाने का मन हो रहा हो, तो इसका मतलब है कि वह गर्भवती है। लेकिन आमतौर पर ऐसा नहीं होता है। आज इस SY gossips वीडियो के माध्यम से हम उन लक्षणों के बारे में बात करेंगे जो गर्भावस्था के अलग-अलग समय के दौरान होते हैं। इसलिए एक स्त्री रोग विशेषज्ञ के रूप में मैं यह स्पष्ट करना चाहती हूँ कि गर्भावस्था के लक्षणों में कोई अंतर नहीं होता है, भले ही वह गर्भ में लड़का ही क्यों ना हो। बच्ची, अकेली गर्भावस्था या जुड़वां बच्चे, मिस्ड पीरियड्स गर्भावस्था का सबसे विश्वसनीय संकेत है, लेकिन कुछ लक्षण पीरियड्स मिस होने से पहले भी दिख सकते हैं। उदाहरण के लिए स्तन में भारीपन, थकान, बार-बार पेशाब आना, सूजन और हल्की ऐंठन। ये लक्षण अक्सर मासिक धर्म से पहले के लक्षणों पीएमएस से मिलते जुलते हैं, इसलिए इन लक्षणों के आधार पर यह कहना बहुत मुश्किल है कि गर्भावस्था मौजूद है या नहीं। तो आप गर्भावस्था के सभी लक्षण जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पीरियड्स मिस होने के कुछ हफ्तों के भीतर आप चर्चा किए गए लक्षणों के अलावा कुछ अन्य लक्षण भी देख सकते हैं। उदाहरण के लिए मतली, उल्टी, अत्यधिक योनिस्राव, भूख में वृद्धि और मूड में बदलाव। ये सभी लक्षण पहली तिमाही यानी पहले बारह सप्ताह तक रह सकते हैं और आपको कब्ज, एसिडिटी और बार-बार खाने की इच्छा हो सकती है। गर्भावस्था की शुरुआत में प्रोजेस्टेरोन के स्तर में वृद्धि के कारण कब्ज होता है और पेट में भोजन की गति कम हो जाती है। प्रोजेस्टेरोन के बढ़े हुए स्तर के कारण भी एसिडिटी होती है, जो आपके भोजन नली और पेट के बीच के वॉल्व को शिथिल कर देता है, जिससे एसिड भोजन नली में चला जाता है और आपको एसिडिटी महसूस होती है। खाने की लालसा में आपको कुछ खास खाने का मन हो सकता है और कई बार ऐसा होता है कि जो चीज़ें आपको सबसे पहले पसंद आती हैं, वो अच्छी नहीं लगती। खाने के विकल्पों में ये बदलाव पूरी तरह से सामान्य है। अब बात करते हैं असामान्य गर्भावस्था और इसके शुरुआती लक्षणों के बारे में। कभी-कभी ऐसा हो सकता है। गर्भावस्था का गर्भाशय के बाहर होना, यानी आमतौर पर फैलोपियन ट्यूब में होना। उस स्थिति में आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द, योनि से रक्तस्राव या दाग, मतली हो सकती है और आप बेहोश भी हो सकते हैं। यह एक आपातकालीन स्थिति है, इसलिए आपको इन लक्षणों को नज़रअंदाज किए बिना तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। आइए अब आपके माध्यम से पूछे गए कुछ सवालों के जवाब देखें। पहला, क्या गर्भावस्था के दौरान ब्लीडिंग या स्पॉटिंग होना सामान्य है?
यह गर्भावस्था का सामान्य लक्षण नहीं है। जैसा कि हमने पहले चर्चा की है, यह असामान्य गर्भावस्था या गर्भपात का एक लक्षण है। दूसरा, क्या प्रारंभिक गर्भावस्था के दौरान भारी काम करना संभव है? गर्भावस्था के शुरुआती चरणों के दौरान भारी सामान जैसे भरी हुई बाल्टी या उस जैसी भारी चीजें उठाने से बचें। यह उचित नहीं है। आखिरी सवाल यह है कि गर्भावस्था के दौरान सामान्य हीमोग्लोबिन का स्तर क्या होता है? आदर्श रूप से गर्भावस्था के दौरान हीमोग्लोबिन का स्तर 12 से ऊपर होना चाहिए, लेकिन गर्भावस्था के दौरान कम हीमोग्लोबिन होने का खतरा होता है, इसीलिए आपका डॉक्टर आपको आयरन की खुराक देगा। ये सभी गर्भावस्था के शुरुआती लक्षण हैं, लेकिन इन सभी लक्षणों के बावजूद हो सकता है कि आप गर्भवती न हों। गर्भावस्था की पुष्टि करने के लिए आपको पीरियड्स मिस होने के बाद घर पर ही यूरिन pregnancy टेस्ट करना चाहिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक और शेयर करें। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए SY gossips चैनल को सब्सक्राइब करें।